Hi everyone, last lecture में हमने जीरोटर पंप के बारे में पढ़ा था। आज हम लोग उसके आगे का टॉपिक देखने वाले हैं, जिसमें हम लोग नेक्स्ट पंप के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो कि Screw Pump है। तो इस lecture में हम लोग Screw Pump के बारे में देख लेंगे, उसका क्या एडवांटेजेस है, क्या डिसएडवांटेजेस है, क्या उसका construction and Working है, सारी चीज़ों को डिस्कस कर लेंगे और उसका कैसे Working होता है वो एनिमेशन के थ्रू भी यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और अगर सारे यूनिट्स का आपको Pdf_notes चाहिए होगा तो वीडियो के description में अवेलेबल है उसका लिंक, वहाँ पर Pdf_notes करके लिखा हुआ होगा, आप चाहें तो वहाँ पर उस पर क्लिक करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। सारे यूनिट का, यूनिट वन से लेकर यूनिट सिक्स तक का जो भी कंटेंट है वो सारा उसमें अवेलेबल है, आप चाहें तो उसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो lecture शुरू करते हैं। ये एक Screw Pump है। तो Screw Pump में यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर पहले डिस्कस कर लेते हैं। दो स्क्रू आपको दिख रहा होगा, एक ऊपर में है, एक शाफ्ट है जिसपे स्क्रू बना हुआ है, थ्रेड बना हुआ है, थ्रेडिंग है, और नीचे में भी एक थ्रेडिंग है। तो इसी को स्क्रू बोलते हैं, तो इसलिए इसका इसका नाम जो है वो Screw Pump है। यहाँ पर सिंगल स्क्रू भी हो सकता है, मतलब वैसा पंप जहाँ पर सिर्फ एक ही स्क्रू होगा उसको हम लोग बोल देंगे, वो भी एक Screw Pump है। तो वो डिपेंड करता है आपको कैसा रिक्वायरमेंट है, ज़्यादा कैपेसिटी का रिक्वायरमेंट है, ज़्यादा प्रेशर चाहिए तो उसके हिसाब से, या ज़्यादा डिस्चार्ज चाहिए तो उसके हिसाब से हम लोग स्क्रू को बढ़ा लेते हैं। तो यहाँ पर आपको इमेज में दो स्क्रू दिख रहा है, तो यहाँ पर दो स्क्रू, ये पंप Screw Pump जो है इसके पास दो स्क्रू है। सिंगल सिंपल जो Screw Pump होता है, जो सिंपलेस्ट फॉर्म होता है, उसके पास सिंगल स्क्रू होता है और वो रोटेट करते रहता है कैविटी में। और यहाँ पर और क्या क्या एलिमेंट्स है पहले हम लोग construction देख लेते हैं। यहाँ पर ये इनलेट है जो ब्लू कलर का दिख रहा है, यहाँ पर इनलेट है, यहाँ से फ्लूइड जो है, जो लिक्विड है जिसको हम लोग को पंप करना है, उधर से भी आ सकता है और इधर से भी ऐसे करके जा सकता है, ऐसे करके। अब यहाँ पर ये स्क्रू थ्रेड है, ये जो यहाँ पर दिख रहा है वो गियर है, इसको हम लोग टाइमिंग गियर करते हैं, कहते हैं। और ये जो शाफ्ट है वो मोटर से कनेक्टेड होगा, जहाँ से आपको इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू यहाँ पर पावर देना होगा मोटर में, और मोटर क्या करेगा, मैकेनिकल एनर्जी प्रोड्यूस करेगा, जिस मैकेनिकल एनर्जी से हम लोग स्क्रू को रोटेट कराएंगे। इसकी वजह से स्क्रू रोटेट होगा और वहां पर फिर पंप का जो भी फंक्शन है वो यहाँ पर परफॉर्म किया जाएगा। तब आगे देख लेते हैं यहाँ पर होता क्या है। Screw Pump में जो फ्लूइड का ट्रांसफर होता है वो एक्सियली होता है, जो शाफ्ट है उसके एक्सियली अलोंग ट्रांसफर होता है, और जो भी यहाँ पर थ्रेड्स है उसी थ्रेड्स के बीच में फ्लूइड का यहाँ पर ट्रांसफर होता है। जो थ्रेड्स है, जैसे कि हमने गियर में देखा था, टीथ और केसिंग के बीच में जो भी गैप था वहीं पर फ्लूइड होता है, और वो गियर का टीथ क्या करता था, उसको कैरी करते हुए आउटलेट की तरफ ले जाता था, डिस्चार्ज की तरफ ले जाता था। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ होता है, बट यहाँ पर थ्रेड के बीच में ही वो आगे आगे बढ़ते जाता है। जैसे कि यहाँ पर देखते हैं थ्रेडिंग किया हुआ है, फिर से इसको रिमूव कर देते हैं। अब यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ऐसे ऐसे थ्रेड है यहाँ पर, उसके बीच में दो थ्रेड के बीच में गैप है, तो उसी गैप में क्या होता है, लिक्विड जो होता है एक्सियली फ्लो करते रहता है। मान लीजिए ये यहाँ पर, यहाँ पर जो रोटेशन हो रहा है, ऐसे करके रोटेशन हो रहा है, तो क्या होगा, जो भी यहाँ पर लिक्विड था वो क्या होगा, इस साइड आगे बढ़ेगा, जो भी यहाँ पर इनलेट की तरफ लिक्विड होगा वो इस थ्रेड के थ्रू आगे बढ़ता चला जाएगा। और यहाँ पर क्लियरेंस काफ़ी कम होता है, जिसकी वजह से वो प्रेशराइज फॉर्म में बाहर की तरफ, जो रेड रेड दिख रहा है वो डिस्चार्ज साइड है, रेड रेड यहाँ से फ्लूइड जो होता है वो बाहर की तरफ डिस्चार्ज होता है। तो दोनों इनलेट हम लोग यहाँ से भी दे सकते हैं और इनलेट इस साइड से भी दे सकते हैं, दोनों तरफ से जाएगा, इसीलिए हम लोग यहाँ पर थ्री, यहाँ पर टू स्क्रू यूज़ कर रहे हैं। दोनों थ्रेड्स का काम यहाँ पर वही होगा, जो भी थ्रेड के बीच में गैप है वो क्या करेगा, इनलेट के साइड से फ्लूइड वहां पर इन करेगा और वो उसी थ्रेड में आगे आगे सर्कुलेट होते हुए सर्कुलेट होते हुए, बिकॉज यहाँ पर रोटेशन हो रहा है, उस रोटेशन की वजह से वो एक्सियली जो होगा लिक्विड वो आगे की तरफ बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा और लास्ट में जो डिस्चार्ज साइड है वहां पर प्रेशराइज्ड फॉर्म में वो बाहर निकल जाएगा। इसके आगे देख लेते हैं हम लोग, तो यहाँ पर केसिंग है, ये आपको दिख रहा होगा केसिंग है, आई थिंक यहाँ केसिंग देख लेते हैं इसको पहले। तो ये केसिंग आपको दिख रहा है, ये केसिंग है, केसिंग है। इस केसिंग के बीच में आपको थ्रेड के बीच में गैप यहाँ पर थोड़ा थोड़ा जो दिख रहा है उसी में फ्लूइड जो होता है वो एक्चुअली आगे की तरफ ट्रांसफर होता चला जाता है और जिसके वजह से हम लोग को लास्ट में, और गैप वहाँ पर काफ़ी कम होता है, क्लियरेंस काफ़ी वहाँ पर कम होता है, जिसकी वजह से वो प्रेशराइज्ड फॉर्म में बाहर निकलता है। तो यहाँ पर जो कैपेसिटी होता है पंप का या फ्लो रेट हम बात कर लें, फ्लो रेट जो होता है वो कंप्लीटली डिपेंड करता है ड्राइवर जो यहाँ पर मोटर होता है उसके मोटर के ड्राइवर के क्या स्पीड पर डिपेंड करता है, किस स्पीड से रोटेट हो रहा है। वैसा कि हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि यहाँ पर Screw Pump जो होता है, Screw Pump में सिंगल स्क्रू भी हो सकता है और एक से ज़्यादा स्क्रू भी हो सकता है। अगर एक से ज़्यादा स्क्रू होगा तब यहाँ पर हम लोग ये जो गियर लगा हुआ है उसको हम लोग टाइमिंग गियर बोलते हैं। वो क्या करता है, टाइमिंग को मैनेज करता है, मेंटेन करता है कि किस कितने टाइमिंग, मतलब अगर ऊपर वाला स्क्रू रोटेट कर रहा है तो सेम टाइम पर नीचे वाला स्क्रू भी रोटेट करना चाहिए। तो हम लोग वैसा वहाँ पर गियर लगाते हैं जो जिसकी वजह से नीचे वाला भी शाफ्ट रोटेट करना चाहिए। बट यहाँ पर क्या होगा, एक अगर क्लॉकवाइज रोटेट करेगा तो नीचे वाला शाफ्ट एंटी क्लॉकवाइज होगा, ऊपर वाला अगर एंटी क्लॉकवाइज होगा तो नीचे वाला क्लॉकवाइज होगा, बिकॉज गियर लगा हुआ है तो गियर में आप एक्सटर्नल गियर है, एक्सटर्नल गियर में रोटेशन आप जानते ही है, एक अगर क्लॉकवाइज रोटेट करता है तो दूसरा एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करता है। तो टाइमिंग गियर हम लोग यहाँ पर लगा दिए जिसकी वजह से यहाँ पर रोटेशन मिल रहा है। अब यहाँ पर क्लियरेंस जो होता है, दो मेशिंग स्क्रू जो हो रहा है, जो स्क्रू यहाँ पर मेश हो रहा है वो स्क्रू काफ़ी वहाँ पर क्लियरेंस बहुत ही कम होता है। तो इसलिए यहाँ पर टाइमिंग गियर हम लोग लगाते हैं कि यहाँ पर जो दोनों स्क्रू के बीच में क्लियरेंस हो वो मेंटेन रहे, जितना हमें क्लियरेंस का रिक्वायरमेंट उतना ही क्लियरेंस रहे, बहुत ज़्यादा भी नहीं रहे और बहुत कम भी नहीं रहे, जिससे कि अगर ज़्यादा कम दे देंगे तो वहाँ पर मेंटेनेंस प्रॉब्लम हो जाता है। तो इस टाइप का सेकेंड इमेज में भी आपको इसी टाइप का दो स्क्रू यहाँ पर दिख रहा है, इसमें भी दो वैसा थ्रेड है, वैसा यहाँ पर Screw Pump है जहाँ पर दो थ्रेड वाला या दो शाफ्ट यूज़ किया गया है, दो स्क्रू यूज़ किया गया है। यहाँ पर आपको यहाँ पर टाइमिंग गियर दिख रहा है, यहाँ पर फ्लूइड इन कर रहा है, जो ब्लू वाला है वो फ्लूइड का इनलेट शो कर रहा है, और जब वो रोटेट होकर यहाँ पर सर्कुलेट होकर जब आ रहा है, बीच में जो हो रहा है वो डिस्चार्ज साइड यहाँ पर शो कर रहा है, इससे वो डिस्चार्ज होकर बाहर चला जाता है।
अब सक्शन साइड से फ्लूइड इन करता है, मूव लीनियरली यहाँ पर मूव करता है। यहाँ पर जो फ्लूइड मूव करता है वो एक्सियल है और लीनियरली मूव करता है, उसमें थ्रेड में ही जस्ट आगे बढ़ता चला जाता है वो, और बढ़ते हुए वो डिस्चार्ज साइड पहुंच जाता है। अब हम लोग देख लेते हैं एक सिंगल स्क्रू अगर पंप रहेगा जिसमें सिंगल स्क्रू रहे तब कैसा होगा। यहाँ पर आपको दिख रहा है सिंगल स्क्रू है, वो एक ही स्क्रू से वो काम हो रहा है, फ्लूइड यहाँ से इन कर रहा है, ब्लू लाइन जो दिख रहा है इनलेट है उसका, और यहाँ पर रोटेशन हो रहा है स्क्रू में, जिसकी वजह से फ्लूइड जो है आगे की तरफ सर्कुलेट करते हुए वो डिस्चार्ज साइड पहुँच रहा है और यहाँ पर फ्लूइड का डिस्चार्ज वो कर दे रहा है। तो ये हमने सिंगल वाला भी देख लिया है और डबल स्क्रू भी देख लिया है। तो यहाँ पर स्क्रू के बीच और हाउसिंग के बीच जो क्लियरेंस होता है वो काफ़ी ज़्यादा कम होता है, चाहे कोई भी Screw Pump हो सब में कम ही होता है, जिसकी वजह से फ्लूइड जो होता है प्रेशर गेन करता है और पंप्ड होकर वो बाहर की तरफ मूव करता है। सारे स्क्रू का मेन जो प्रिंसिपल है वही है Screw Pump का। यहाँ पर क्लियरेंस जो होता है वो हाउसिंग और थ्रेड के बीच में वो बहुत ही कम होता है, जिससे कि जब वो सर्कुलेट करता है तो वो प्रेशराइज फॉर्म में जो लिक्विड होता है वो एक्सियली या बोल सकते हैं लीनियरली आगे की तरफ मूव करते जाता है और प्रेशराइज फॉर्म में डिस्चार्ज के साइड पहुंच जाता है। तो मेन कंसेप्ट Screw Pump में यही है, जब वहां पर रोटेशन होगा, चाहे वो सिंगल स्क्रू हो चाहे वो डबल स्क्रू हो, जब रोटेशन होगा तो क्लियरेंस जो होता है हाउसिंग में, मतलब जो केसिंग है और स्क्रू थ्रेड के बीच में वो काफ़ी कम है, इसकी वजह से जैसे जैसे फ्लूइड आगे की तरफ बढ़ते जाता है और थोड़ा सा एरिया को भी थोड़ा सा हम लोग आगे की तरफ कन्वर्ज करते जाते हैं, मतलब थोड़ा सा कम करते जाते हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा वो प्रेशराइज फॉर्म में बाहर की तरफ निकलते चला जाता है। अब आगे देख लेते हैं हम लोग इसका, हम लोग एनिमेशन फॉर्म में देख लेते हैं। यहाँ पर दिख रहा है आपको एनिमेशन के फॉर्म में एरो से दिखाया जा रहा है कि फ्लूइड यहाँ पर इन कर रहा है, ब्लू लाइन यहाँ पर फ्लूइड का इनलेट है, इन करके यहाँ पर, यहाँ पर आपको इन कर रहा है, इन करके वो सर्कुलेट करते हुए जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है उसका प्रेशर धीरे धीरे इंक्रीज करता चला जा रहा है और इंक्रीज करता जा रहा है, तो वो धीरे धीरे वो क्या हो रहा है डिस्चार्ज के साइड पहुंचकर यहाँ पर हमें डिस्चार्ज दे रहा है। तो नॉर्मली है डायरेक्टली स्क्रू यहाँ पर रोटेट हो रहा है, यहाँ पर सिंगल स्क्रू आपको दिख रहा है रोटेट होते हुए, स्क्रू रोटेट होते हुए आपको डायरेक्टली वो डिस्चार्ज कर दे रहा है, डिस्चार्ज करते हुए वो बाहर निकाल दे रहा है। एक स्क्रू यहाँ पर आपको आगे की तरफ यहाँ पर डिस्चार्ज होते हुए दिख रहा होगा। ये इसका एनिमेशन फॉर्म है, ऐसे ऐसे यहाँ पर वर्किंग होता है। अब यहाँ पर पॉइंट वाइज हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कैसे कैसे यहाँ पर जो चीज़ें हमने डिस्कस की उसको पॉइंट में भी देख लेते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है, a several pump is positive displacement pump, a screw pump is is positive displacement pump that use one or several screw to move fluids along the screw axis. यहाँ पर जो है एक तरह का पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप है जो जिसमें वन या एक से ज़्यादा स्क्रू भी हो सकता है, जिसमें फ्लूइड जो होता है स्क्रू के एक्सिस के अलोंग मूव करता है। ये एक सिंपलेस्ट, अगर सिंपलेस्ट फॉर्म की बात करें तो वहाँ पर सिंगल स्क्रू लगा हुआ होगा, रोटेट रोटेट्स करेगा, आपको कैविटी जो सिलेंड्रिकल कैविटी बना होता है उसी में रोटेट करते रहता है और thereby moving the material along the screw spindle. यहाँ पर कुछ भी मटेरियल, सॉलिड मटेरियल को भी कहीं कहीं ग्रेन्स पार्टिकल को भी अगर हमें मूव करना होता है, कहीं अगर डिस्प्लेस करना होता है, हाई वेलोसिटी के साथ कहीं भेजना होता है, प्रेशर के फॉर्म में भेजना होता है, तब उसको भी हम लोग यहाँ पर यूज़ कर लेते हैं। यही इस पंप का थोड़ा सा बेनिफिट भी है कि इसको लिक्विड के लिए तो यूज़ करते ही करते हैं, बट सॉलिड पार्टिकल जो स्मॉल पार्टिकल है जैसे कि ग्रेन्स हो गया, छोटे मोटे जो ग्रेन्स होते हैं उसको भी इसमें हम लोग काम कर लेते हैं। तो वही यहाँ पर मटेरियल के लिए बारे में बात कर रहा है।
अब बोल रहा है कि screw pump transfer the fluid by displacing the fluid axially. यहाँ पर फ्लूइड का डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो एक्सियली होता है, वो हम लोग ऑलरेडी देख लिए हैं। Through a closely fitted chamber formed between screw threads and housing wall. जो स्क्रू थ्रेड और हाउसिंग वॉल के बीच में जो क्लोजली फिटेड चैम्बर होता है उसमें वो एक्सियली आगे की तरफ डिस्प्लेस होते चला जाता है, जिसकी वजह से उसका प्रेशर भी इंक्रीज करा, करता इंक्रीज होता हुआ चला जाता है। अब यहाँ पर फ्लो रेट के बारे में हमने बात कर लिया कि वो कम्प्लीटली जो डिपेंड करता है वो मोटर के स्पीड पर ही डिपेंड करता है, जो हमने मोटर लगाकर उसको ड्राइव कर रहा करना कर रहे हैं उसी को उसी पे ऊपर डिपेंड करता है। नंबर्स भी आपको डिपेंड करेगा, यहाँ पर वन नंबर भी हो सकता है स्क्रू का, स्क्रू एक भी हो सकता है या स्क्रू एक से ज़्यादा भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है। तो वन और टू वाला ऑलरेडी हमने इमेज देख लिया है, कहीं कहीं आप सर्च करोगे तो थ्री वाला भी इमेज दिख जाएगा। अब आगे देख लेते हैं, in the screw pump with two screws timing, अगर दो स्क्रू होगा तब वहां पर हम लोग एक टाइमिंग गियर लगाना पड़ता है, required to maintain a running clearance between two meshing gear. तो वहाँ पर हम लोग टाइमिंग गियर लगाते हैं, जो आपको मेशिंग स्क्रू है, गियर मैंने बोल दिया, यहाँ पर मेशिंग स्क्रू है, तो मेशिंग स्क्रू के बीच में अगर हम लोग को क्लियरेंस मेंटेन करना है तो उसके लिए हम लोग टाइमिंग गियर का यूज़ करते हैं, जिससे उसका जो क्लियरेंस होता है दो स्क्रू के बीच में वो क्लियरेंस मेंटेन होता है। बिकॉज अगर ज़्यादा भी क्लोज हो जाएगा तो वहाँ पर डैमेज होने का चांसेस है, और ज़्यादा गैप भी हो जाएगा तब वहाँ पर फिर क्या होगा, वहाँ पर प्रेशराइज फॉर्म में हमें लिक्विड बाहर के फॉर्म में नहीं मिलेगा, उसका प्रेशर नहीं इंक्रीज कर पाएगा। अब क्या बोला, लास्ट पॉइंट है, the fluid enters from suction side of pump and move linearly to the discharge side. Suction side of pump से फ्लूइड इंटर करता है, जो हम लोग ब्लू कलर से देख रहे थे वो सक्शन साइड था, और डिस्चार्ज साइड से जो डार्क आपको रेड कलर का दिख रहा था वो डिस्चार्ज साइड था उसका, वहां से वो बाहर चला जाता है। अब क्या बोल रहा है ये point, the clearance between screws screws and housing are very small. यहाँ पर जो स्क्रू और हाउसिंग मतलब केसिंग जो है उसके पास काफ़ी कम होता है, इसके वजह से यहाँ पर फ्लूइड जो होता है वो गेन करता है प्रेशर, पंप में मूव करते टाइम वो प्रेशर को गेन कर लेता है, काफ़ी कम होता है, जिसकी वजह से जब रोटेशन उसके पास होता है तो धीरे धीरे वो प्रेशर गेन करते हुए बाहर की तरफ डिस्चार्ज करता है। Due to design the screws are not required to be in direct contact with each other which helps extend the life of pump. यहाँ पर बेनिफिट क्या है, यहाँ पर क्लियरेंस वहाँ पर रहता है, इस तरह से उसका डिजाइन किया जाता है कि स्क्रू जो है आपस में वो डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आएंगे, वहाँ पर एकदम थोड़ा बहुत क्लियरेंस जरूर रहेगा, थोड़ा सा स्लाइटली नेग्लिजिबल क्लियरेंस रहेगा, जिससे कि वहाँ पर डैमेज नहीं हो, पंप का जो लाइफ है एक्सटेंड करे, स्क्रू वहाँ पर डैमेज नहीं हो। बिकॉज अगर डायरेक्टली कांटेक्ट में आने लगेगा स्क्रू, जैसे टू गियर आपस में मेश होता है, कांटेक्ट में आता है, तो वहाँ पर डैमेज होने का चांसेस होता है। उसी तरह से यहाँ पर भी स्क्रू को अगर हम लोग आपस में कांटेक्ट में ला देंगे तो डैमेज होने का चांसेस होगा। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा वहाँ पर इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि वहाँ पर डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में स्क्रू आपस में नहीं आए। अब इसका हम लोग देख लेते हैं, एडवांटेज देख लेते हैं। तो इसका एडवांटेजेस हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर Screw Pump से क्या क्या बेनिफिट है वो देख लेते हैं। यहाँ पर जो फ्लोज और प्रेशर का वेरिएशन है हम लोग वाइड रेंज कर सकते हैं, मतलब जैसा रिक्वायरमेंट उसको हम लोग अपने हिसाब से वेरी कर सकते हैं, फ्लोज को भी, इसका रेट ऑफ फ्लोज को भी, और फिर प्रेशर को भी हम लोग वेरी करते हैं। सेकेंड है इसका वाइड मतलब लिक्विड भी हम लोग वाइड रेंज का यूज़ कर सकते हैं, विस्कोसिटी भी उसका मतलब लो विस्कोसिटी वाला यूज़ कर सकते हैं, हाई विस्कोसिटी वाला भी यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर कोई वैसा लिमिटेशन नहीं है। वेरिएबल कैपेसिटी का भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर सेल्फ प्राइमिंग भी होता है बिकॉज ये पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप है तो प्राइमिंग भी सेल्फ हो जाएगा और यहाँ पर लो मैकेनिकल वाइब्रेशन भी होता है। तो सारे पॉइंट्स हमने ऑलरेडी यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। Wide range of flows and pressure, pressure और फ्लोज उसका जो होता है वाइड रेंज का होता है, मतलब वेरिएशन हम लोग कर सकते हैं लो रेंज से हाई रेंज तक। Wide range of liquid, liquid का भी यहाँ पर रेंज जो होता है वो हम लोग चेंज कर सकते हैं, जैसा हमें लो विस्कोसिटी का लिक्विड है या हाई विस्कोसिटी का लिक्विड है, दोनों के लिए काम करेगा बिकॉज यहाँ पर कोई भी वैसा रेसिप्रोकेटिंग पार्ट तो है नहीं जिसके वजह से प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। Built in variable capacity, variable capacity में हम लोग बना सकते हैं जैसा कि रिक्वायरमेंट है उस कैपेसिटी में हम लोग इसको कर सकते हैं। ज़्यादा अगर कैपेसिटी चाहिए तो स्क्रू बढ़ा देते हैं या उसका लेंथ बढ़ा देते हैं, या कम चाहिए तो थोड़ा सा उसको हम छोटा भी कर सकते हैं। Self priming with good suction characteristic, self priming with good good suction characteristic. तो यहाँ पर बोल रहा है कि यहाँ पर सेल्फ प्राइमिंग होता है, सेल्फ प्राइमिंग ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर लिए हैं। तो सेल्फ प्राइमिंग है बिकॉज ये पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप है तो सेल्फ प्राइमिंग होगा, यहाँ पर हमें प्राइमिंग करने का रिक्वायरमेंट नहीं होता है। लो वाइब्रेशन भी है, इसमें वाइब्रेशन कम होता है बिकॉज डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में आ नहीं रहा है तो यहाँ पर वाइब्रेशन कम होता है। डिस्चार्ज डिसएडवांटेज देख लेते हैं इसका कुछ कुछ। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि relatively high cost because of close tolerance, यहाँ पर क्लोज टॉलरेंस है हम लोग देते हैं, क्लोज टॉलरेंस और रनिंग क्लियरेंस देते हैं, इसके वजह से यहाँ पर हम हम लोग उसको बेनिफिट तो दे रहे हैं बिकॉज वहाँ पर अगर आपको क्लियरेंस ज़्यादा होगा तो हमें प्रॉब्लम क्रिएट होगा, वहाँ पर हमें सेम डिस्चार्ज साइड में जो प्रेशर चाहिए वो मिलेगा नहीं, और कम भी होगा तो वहाँ पर डैमेज होने का चांसेस है। तो इसके वजह से यहाँ पर क्लोज टॉलरेंस देते हैं तो बट इसके लिए यहाँ पर कॉस्ट जो होता है वो काफ़ी हाई हो जाता है बिकॉज उस, उस तरह से हमें वहाँ पर स्क्रू को डिज़ाइन करना होगा, Screw Pump को डिज़ाइन करना होगा। उसके बाद सेकेंड पॉइंट बोल रहा है high pressure capacity required long pumping element. अगर प्रेशर कैपेसिटी ज़्यादा वहाँ पर चाहिए तब वहाँ पर पंपिंग एलिमेंट का साइज़ हमें बढ़ाना पड़ जाता है। तो ये यहाँ पर इसका थोड़ा सा एक डिसएडवांटेज बोला जा सकता है कि अगर प्रेशर हमें ज़्यादा चाहिए तो पंपिंग एलिमेंट का वहाँ पर लेंथ बढ़ाना होगा, या फिर पंपिंग एलिमेंट जो है, जो स्क्रू है उसको हम लोग को ज़्यादा क्वांटिटी में नंबर ऑफ स्क्रू बढ़ाना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये भी एक तरह का डिसएडवांटेज हो सकता है। इस तरीके से हमने डिसएडवांटेज भी डिस्कस कर लिया और इसका वर्किंग कंस्ट्रक्शन और एडवांटेजेस भी डिस्कस कर लिया है, जिससे कि हमारा Screw Pump कंप्लीट हो गया है। इससे रिलेटेड जो भी डाउट होगा आप वीडियो के कमेंट में कमेंट कर सकते हैं, या फिर अपना टेलीग्राम चैनल भी, टेलीग्राम चैनल का भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, वहां पर भी आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और Facebook page का भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, उसको भी आप ज्वाइन करके या उसको लाइक करके वहां पर भी मैसेज का ऑप्शन दिया गया आप कर सकते हैं। और Pdf_notes चाहिए तो आप Pdf_notes के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर आप क्लिक करके वहां पर उस नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं और उसको आप पढ़ सकते हैं। वन यूनिट से फर्स्ट यूनिट से लेकर लास्ट यूनिट तक दिया हुआ है वहां तक। तो वीडियो को यहाँ पर स्टॉप करते हैं। देखने के लिए थैंक यू सो मच। देखने के बाद लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा और लोगों में आपस में शेयर भी कीजिएगा ताकि वीडियो से ज़्यादा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख पाएँ। Thank you so much.